Aphorism 61, इकसठ नंबर प्रश्न है, होम्योपैथिक और एलोपैथिक चिकित्सा प्रणाली में क्या अंतर है? इस प्रश्न के उत्तर में डॉक्टर हैनीमैन साहब फरमाते हैं कि यदि एलोपैथिक चिकित्सकों ने विपरीत उपचार के लिए प्रयुक्त औषधियों के दुष्परिणामों पर गौर किया होता तो वो ये समझ गए होते कि रोग को नष्ट करने की क्षमता सदस्य चिकित्सा विधान होम्योपैथी में ही है। वे ये भी समझ जाते कि विपरीत लक्षण वाली औषधियों का प्रयोग करने पर रोगी को कुछ समय के लिए तो फायदा होता है, परंतु औषधि की क्रिया समाप्त होते ही रोग के लक्षणों में पुनः वृद्धि हो जाती है। इसके विरुद्ध होम्योपैथी में समलक्षण चिकित्सा से रोग पूरी तरह नष्ट हो जाता है और बड़ी मात्रा की बजाय सूक्ष्म मात्रा में दवा देने से अधिक लाभ होता है। विपरीत चिकित्सा प्रणाली किसी भी कठिन रोग को नष्ट नहीं कर पाती। यदि संयोगवश कोई समान लक्षणों वाली दवा मिल गई तभी बीमारी ठीक हो पाती है। प्रकृति की मूल रोग, प्रकृति भी मूल रोग जैसे लक्षणों वाले समान रोग उत्पन्न करके ही पुराने रोग को नष्ट कर पाती है। लेकिन इतने वर्षों से इस मूल तत्व को देखते और समझते हुए भी विपरीत चिकित्सा प्रणाली के समर्थकों ने इस सत्य को नहीं स्वीकारा है कि केवल सदस्य चिकित्सा ही रोग के लिए सर्वश्रेष्ठ और हितकारी है। Dr. Punit Sarpal, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन बजा दें, क्योंकि अगला आने वाला जो हमारा वीडियो है वो आपको सूचना मिलती रहे और आप उसे दोबारा देख सकें। Dr. Puneet Sarpal.